तार्पूर साथ करिडोर समर्पित कर रहा हूँ जैसी अनुभूती आप सभी को कार सेवा के समय होती है अभी इस पल मुझे भी वही भाव अनुभव होता है मैं आप सभी को पुरे देश को दुनिया भण में बसे सिख भाईयों बहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता आज शिरोमने गुर्द्वाना प्रबंदे कमिटी उन्होंने मुझे कोमी सेवा पुरसकार भे दिया ये पुरसकार ये सम्मान ये गौराओं हमारे महान संत्परंपरा के तेश प्याग और तपस्या का प्रसाद है मैं इस पुरसकार को इस सम्मान को गुरु नानर देवजी के चरणों में समर्पिश करता हूँ आज इस पविश्त्र भूमे से गुरु नानर साथ के चरणों में गुरु ग्रन साथ के सामने में मैं नमर्पा पुरु यही प्राथना करता हूँ कि मेरे भीतर का स्वा भाव दिनों दिन बढ़ता रहे और उनका अस्पिरवार मुझ पर ऐसे ही बना रहे साथियों गुरु नानर देव जी के 515 प्रकास उत्तव से पहले इंटिग्रेटेज चेक पोस्ट करतापुर साथ को रिड़ो इसका आरंब होना हम सभी के लिए दोहरी खुशी लेकर के आया है कार्तिक पुर्णिमा का पर इस बार देव दिपावली और जगमग होकर के हमें आशिरवात देगी भाई और बहनों इस कोड़ेडोर के बनने के बार अब गुर्दवारा दर्वार साथ के दर्सन आसान हो जाएंगे मैं पंजाब सरकार का शिरोमणी गुर्दवाना प्रबंदक कमिशी का इस कोड़ेडोर को तैस समय में बनाने वाले हर स्रमिक साथी का बहुत बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ मैं पाकिस्तान के प्रधान मंत्री स्रमान इमरान खान नियाजी का भी धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने करतार पूर कोरिडोर के विशेरे बारत की भावनाओं को समझा सम्मान दिया और उसी भावना के अनुरूप कारियट किया मैं पाकिस्तान के स्रमिक साथियों का भी आभार व्यक्ता करता हूँ जिन्होंने इतनी तेजी से अपनी तरब के कोरिडोर को पूरा करने में मदद की साथियों गुरुनान देव जी सिर्फ सिक्पंत की बारत की ही धरोदर नहीं बलकि पूरी मानवता के लिए प्रेणा पुंज है गुरुनान देव एक गुरु होने के साथ सा एक विचार है जीवन का आधार है हमारे संस्कार, हमारे संस्कृति, हमारे मुल्य, हमारे परवरिश, हमारे सोच, हमारे विचार, हमारे सरक, हमारे बोल, हमारे वानी यह साब गुरु नानक देव जी जैसे पुन्य आत्मा और द्वारा ही गड़ी गई है जब गुरु नानक देव यहां सुल्टान पुर्लोबी से यात्रा पर निकले थे तो किसे पता था कि वो यूग बदलने वाले हैं उनकी वो उदाथिया वो यात्रा ने संपर्ग संवाद और समन्वाए इससे सामाजिक परिवर्तन की बहतरीन मिथाल है अपनी यात्राओं का मकसद स्वयम गुरु नानक देव जी ने बताया था बाबे आखिया नाक जी सचू चंद्रमा कुडु अंधारा कुडु अमावसी बर्तिया हूँ भाला शरिया सांसरा साथियो वो हमारे देश पर हमारे समाज पर अन्याए अधार्मा और अत्याचार की जो हमारे वस्या च्छाई हुई थी उससे बहार निकालने के लिए निकल पड़े थे गुलामी के उस कथीन कारखन में भारत की चेतना को बचाने के लिए जगाएं रखने के लिए उन्होंने अपना जीवन समर्पिश कर दिया साथियो एक तरफ गुरुनार्णक देवजी ने सामाजिक दर्षन के जिरिये समाज को एकता भाईचारे और सौहार का रास्ता दिखाया वही दूसरी तरफ उन्होंने समाज को एक ऐसी आर्थिक बवस्ता की बैठ दी जो सच्चाई इमानदारी और आत्म सम्मान पर ठीकी है उन्होंने सीख दी कि सच्चाई और इमानदारी से किये गए विकात से हमेशा तरकी और सम्रदी के रास्ते खुलते हैं उन्होंने सीख दी कि जंतों आता जाता रहेगा पर सच्चे मुल्य हमेशा रहते हैं उन्होंने सीख दी है कि अगर हम अपने मुल्यों पर अडिग रहकर काम करते हैं तो सम्रदी स्थाई होती है भाई और बैनों करतारपूर सिर्फ गुरुनानक देवजी की कर्म भूमे नहीं है करतारपूर के कण कण में गुरुनानक देवजी का उस पसी ने किया महेक मिली हुई है उसकी बायू में उनकी मारी घुली हुई है करतारपूर की धर्थी पर ही हम चलाकर उन्होंने अपने पहले नियम किरत करो का उदारा प्रस्तूत किया इसी धर्थी पर उन्होंने नाम जपो की विधी बताई और यही पर अपनी मेरत से पैदा की गई फसल को मिल बाढ़ कर खाने की रीत भी शुरू की वंड़ चको का मंत्र दिया साथियों इस पवित्र स्थली के लिए हम जितना भी कुछ कर पाएंगे उतना कम ही रहेगा ये कोरिडोर इंटिग्रेटिड चेक्पोस हर दिन हजारों सद्धालूओं की सेवा करेगा उन्हें गुद्वारा जर्बार साथ के करीब ले जाएगा कहते हैं शब्द हमेशा उर्जा बनकर बातावरं में विद्यमान रहते हैं करतारपूर से मिली गुरुवारी की उर्जा सिर्फ हमारे सिख भाई बैब है भाई बैनों कोई नहीं बलकि हर भारतवाजी को अपना आशिरवाद देगी साथियों आप सभी बली बाती जानते हैं कि गुरु नानक देवजी के दो बहुत ही करीबी अन्यवाई थे भाई लालो और भाई मरदाना इन होनारों को चुन कर नानक देवजी ने हमें संदेश दिया कि छोटे बड़े का कोई भेद नहीं होता और सब के साथ बराबर होते हैं उन्हाने सिखाया है कि बिना किसी भेदबाव के जब हम सभी मिलकर काम करते हैं तो प्रगती होना पक्का हो जाता है भाई और बेहनों गुरु नानक जी का दर्शन केवल मालव जाती तक ही सिमित नहीं था करतारपुर में ही उन्होंने प्रकृती के गुणों का गायन किया था उन्होंने कहा था पव्लू गुरू पानी पिता माता धर्टी महतु यानि हवा को गुरु मानो पानी को पिता और धर्टी को माता के बराबर महत्वदो आज जब प्रकृती के दोहन की बाते होती हैं परियावरन की बाते होती हैं प्रदुशन की बाते होती हैं तो गुरू की ये वानी ही हमारे आगे के मार्ग का आधार बनती है साथियों आप सोचिए हमारे गुरू कितने दिर्गत रष्टा थे कि जिस पंजाब में पंजाब पांच नदियां बैठी थी उनमें बर्पूर पानी रहता था तब यानि पानी लबा लब भरा हुआ था तब गुरु देव ने कहा था और उन्होंने पानी को लेकर चिंता जताई थी उन्होंने कहा था पहला पानी जियो है जीत हरिया सब को हुए यानि पानी को हमेशा प्रात्विक्ता देनी चाहिए क्योंकि पानी से ही सारी स्रस्थी को जीवन मिलता है सोचिए सेंकरों साल पहले ये द्रस्ती बविश्य पर ये नजर आज बले हम पानी को पात्विक्ता देना बूल गए प्रकूती परियावन के प्रति लापरवा हो गए लेकिन गुरु की वानी बार बार यही कह रही है कि वापस लोटो उन संसकारों को हमेशा याद रखो जो इस धर्ती ने हमें दिये है जो हमारे गुरुओं ने हमें दिये है साथियों बीटे पांच सालों से हमारा यह प्रयास रहा है कि भारत को हमारे समर्द्ध अतीत ने जो कुछ भी सोपा है उसको समरक्षित भी किया जाए और पूरी दुनिया तक पहुचाया भी जाए बिते एक वर्ष से गुरु नानक देव के पांच सो पचास में प्रकासोक्सव के समारों चल रहे हैं वो इसी सोच का हिस्टा है इसके तहर पूरी दुनिया में बारत के उच्चायोग और दुतावाद विशेष कारिकम कर रहे हैं सेमिनार आयोजित कर रहे हैं गुरु नानक देव जी उनकी स्मुर्थी में समारों सिक्के और स्टैम भी जारी किये गए हैं साथियों बीते एक साल से देश और विदेश में किर्टन, कथा, प्रभात फेरी, लंगर जैसे आयोजिनों के माजम से गुरु नानक देव की सिक्का प्रचार किया जा रहा है इससे पहले गुरु गोविन सीजी के तिन सो प्रचासवे प्रकासोत सब तो भी इसी तड़ा भवेता के साथ पुरी दुनिया में मिना मनाया गया था पटना में हुए भव्वे कारकम में तो मुझे खुद जाने का सवभाग्य भी मिला था उस विशेश अवसर पर तिन सो प्रचास उर्पिय का समारक सिक्का और डाग सिकड़ भी जारी किये थे गुरु गोईन सीजी की स्बुती और उनका संदेश अमर है इसके लिए गुजराच के जामिय अगर में साथ सो पचास बेड़ का आजभूनिक अस्पताल भी उनके नाम से बनाया गया है भाईयो और भेनो गुरु नानक जी के बताएं रास्ते से दुनिया की नई पीड़ी भी परिचित हो इसके लिए गुरु बाणी का अनुवार विश्व की अलग अलग भाशाओं में किया जा रहा है मैं यहाँ युनेस्को का भी आभार व्यक्त करना चाहूंगा जिसने केंदर सरकार के आगरों को स्विकार किया युनेस्को द्वानाभी गुरु नानक देवी जी की रचनाओं को अलग अलग भाशाओं में अनुवाद करने में मदद की जा रही है साथियों गुरु नानक देव और खाल सा पंसे जुड़ी रिसर्स को बढ़ावा मिले इसके लिए ब्रिटेन की एक उनिवर्सिती में चैस की सापना की गई है ऐसा ही प्रयाद कनेडा में भी हो रहा है इसी तरह अम्रिट्सर में इंटर फेट उनिवर्सिती की सापना करने का भी हैसला लिया गया है ताकि सद्भाव और विवितता के प्रती सम्मान को और सोचाहान मिले भाई और बैनों हमारे गुरुवां से जुड़े अहम स्थानों में कदम रखते ही उनके विरासत से साक्षात कार हो नई पीरी से उनका जुड़ाव आसानी से हो इसके लिए भी गंबीर कोशी से हो रही है यही सुल्तान पूर लोभी में आप इन कोशीज़ों को साक्षात अनुभव कर सकते हैं सुल्तान पूर लोभी को हेरिटेज टाउन बनाने का काम चल रहा है हेरिटेज कॉंप्लेट हो, म्यूजियम हो, अडिटोरियम हो ऐसे अन्यक काम, यहां या तो पूरे हो चुके हैं, या फिर जल्ब पूरे होने वाले हैं यहां के रेवेटेशन से लेकर, शहर के अन्यक्षेत्रों में, गुरु नानक देवजी की विरासर, हमें देखने को मिले, ये कोशिच भी की जा रही है गुरु नानक देवीजी से जुड़े, तमाम स्थानों से होकर गुजर रहे वाली, एक विशेश ट्रेन भी, हफ्ते में पांच दिन चलाई जा रही हैं, ताकि इस रद्धावलों को आने जाने में परेशानी ना हो भाई और बैनों, केंद्र सरकार ने देश भर में सिथ, सीखों के अहम स्थानों के बीच, कनेक्टिविटी को ससक्त करने का भी प्रयास किया स्रियकाल सक, दमदमा साहब, केजगर साहिब, पटना साहिब, और हुजूर साहब के बीच, रेल और हवाई कनेक्टिविटी पर बल दिया गया है अम्रिश्टर और नांदेर के बीच, जिसे स्थाइट की भी अपने शेवा सुरू हो चुकी है ऐसे ही, अम्रिश्टर से लंदन के लिए जाने वाली, एर इंडिया की स्थाइट में, इक ओमकार के संदेश को भी अंकित किया गया है साथियों, केंडर सरकार ने, केंडर सरकार ने एक और महत्वपों फैस्वा लिया है जिसका अलाब, दुनिया भर में बसे, अनेग सिख परिवारों को हुआ है कई साहों से, कुछ लोगों को भारत में आने पर जो दिक्कत थी, अब उन दिक्कतों को दूर कर दिया गया है इस कदम से, अब अनेग परिवार, वीजा के लिए, OCI कार्ड के लिए, अपलाई कर सकेंगे वो यहाँ भारत में, अपने रिष्टेदारों से, आसानी से मिल सकेंगे और यहाँ, गुरुओं के स्थानों में जाकर, अर्दास भी कर पाएंगे बाई और बेहनों, केंद्र सरकार के, दो और फैसलों से भी, सिख समुझाय को, सीधा लाब गुआ है आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 के हटने से, अब जम्मू, कश्मीर और लदाग में भी, सिख परिवारों को, वही अधिकार मिल पाएंगे जो बाकी हिंदुस्तान में उन्हें मिलते हैं अभी तक, वहाँ हजारों ऐसे परिवार थे, जो अनेग अधिकारों से वंचित थे इसी प्रकार, सिटिजन्स एमेंडमेंट बिल, उसमें संसोधन का भी बहुत बड़ा लाब, हमारे सिख भाई बेहनों को भी मिलेगा उन्हें भारत की दागरेक्ता मिलने में आथानी होगी साथियों, भारत की एक्ता, भारत की रक्षा-फुरक्षा को लेकर गुरु नालग देवजी से लेकर, गुरु गोविन सीदी तक, हर गुरु साहम ने निरंतर प्रयाश किये, अनेक बलिदान दिये है इसी परंपरा को आजादी की लड़ाई और आजाद भारत की रक्षा में सीद साथियों ने पूरी शक्ति से निभाया है देश के लिए बलिदान देने वाले साथियों के समर्पड को सम्मान देने के लिए भी अनेक सारसक कदम केंदर सरकार ने उठाये है इसी साल जल्यावाला बाग हत्याकान के सो वर्थ पुड़े हुए है इससे जुडेस मारक को आजोनिक बनाया जा रहा है सरकार द्वारा सिख हुआउं के स्कूल, स्केल और स्वरोजगार पर भी विशे ज्यान दिया जा रहा है बीते पांच वर्थ में करिब 27 लाख सिख टुडेस को अलग-अलग कालशिप दी गई है भाई और बैनों, हमारी गुरु परंपरा, संत परंपरा, रिशी परंपरा ने अलग-अलग कालशन में अपने अपने हिसाब से चुनोतियों से निपटने के रास्ते सुझाए है उनके रास्ते जितने तब सार्थ सकते उतने ही आज भी एहम है राश्तिय एक्ता और राश्तिय तेतना के प्रती हर संत, हर गुरु का अगरा रहा है अंदविस्वाथ हो, समाज की कूरितिया हो, जाती बेर हो, इसके विरुत हमारे इन संतों ने, गुरु ने मजबुती से आवाज बुलंद की है साथियों, गुरु नारग भी कहा करते थे, विच दुनिया से भी कमाईए, तर दरगी बेसन पाईए यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही मोक्ष मिलता है, जीवन सभल होता है आईए, इस अहम और पवित्र पढ़ाव पर हम संकल्पले की गुरु नारग भी के बचनों को अपने जीवन का हिस्सा मनाएंगे हम समाज के भी तक सजभाव पैदा करने के लिए हर कोशिस करेंगे हम भारत का अहित सोचने वाली ताकतों से सावदान रहेंगे, सतर्क रहेंगे नसे जैसी समाज को खोखला करने वाली आदतों से हम दूर रहेंगे अपनी आने वाली पीडियों को दूर रखेंगे परियावरण के साथ तानमेल बिठाते हुए विकास के पत्कों ससक्त करेंगे गुरू नानक जी की यही प्रेणा मानवता के हिक के लिए विश्व की शांती के लिए आज भी प्रासंगित है नानक नाम चरदी कला तेरे भाने सर्वत दा भला साथियों एक बार फिर आप सभी को पुरे देश को संपुण विश्व में भैले सिख्ताथियों को गुरू नानक देव जी के पांसो पचास वे प्रकासोत से उपर और करतारपूर साथ को रिडोर की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ गुरु गन साथ के सामने खड़ होगर के इस पवित्र कारिय में हिस्सा बनने का औसर मिला मैं अपने आपको धन्ने मानते हुए अब सब को प्रणाम करते हुए सतनाम स्री भाहे गुरू सतनाम स्री भाहे गुरू सब नाम स्री वाहे गुरू